लग रहा था कि बस मर जाऊं, बट ये एक्टिविटी ना हो मेरे साथ।
गाइस uk07 rider ने बात किया बिग बॉस के बारे में। उन्होंने बताया कि उनके साथ कैसे बिग बॉस हाउस के अंदर ट्रीट किया जा रहा था। एंड साथ ही में उन्होंने बात किया वॉक ऑफ शेम के बारे में। उन्होंने उसके बारे में क्या कहा आप देखिए।
बहुत सारी चीज़ें चल रही थी। वो वक्त मैंने कैसे बताया वो मुझे ही पता है। एंड फिर जब वो वीकेंड का वार आया ना, वो वीकेंड का वार मैं ज़िंदगी भर नहीं भुला पाऊंगा। उस वीकेंड के बारे में ना एक एक्टिविटी कराई गई मुझसे, उस और उस एक्टिविटी का नाम था वॉक ऑफ शेम। इस पूरे हफ्ते में ना एक नैरेटिव शो के एंड से फिक्स कर दिया गया था कि you know मैंने शो की डिसरिस्पेक्ट करी है, मैंने होस्ट की डिसरिस्पेक्ट करी है। एंड मैं बस यही सोचता रह जा रहा था कि क्या जो मैं फील कर रहा हूँ वो एक्सप्रेस करना गलत था। मैं वीकेंड के वार पे बहुत भारी दिल से बैठा क्योंकि मुझे पता था कि कुछ ना कुछ गलत होने वाला है। मैं जब वीकेंड के वार के दिन सुबह उठा ना तो मैंने एक एक्टिविटी बाहर देखी जिस एक्टिविटी का नाम था वॉक ऑफ शेम। उस वॉक ऑफ शेम मैंने एक घर बनाया गया था जिसके ऊपर एक टैग लाइन थी वॉक ऑफ शेम। एंड मुझे कहीं ना कहीं पता था कि ये वॉक ऑफ शेम मुझे करनी है क्योंकि एक नैरेटिव सेट कर दिया गया था कि यही वो इंसान है जिसने कभी शो की इज्जत नहीं करी, होस्ट की इज्जत नहीं करी एंड कभी इस प्लेटफॉर्म को वैल्यू नहीं करा। मैं बस अपने इमोशंस बता रहा था। वो दिन मैं ज़िंदगी में कभी नहीं भूल सकता हूँ क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा भारी फील कर रहा था। कहीं ना कहीं मुझे लग रहा था कि आज मैंने वो जिल्लत फेस करनी है जो शायद ज़िंदगी में कभी नहीं झेली थी। वो वीकेंड का वार हुआ एंड उस वीकेंड के वार में ना करण सर ने ना पूरे घर वालों से, दिमाग के घर वालों से पूछा कि इस पूरे घर में ऐसा वो कौन इंसान है जिसने शो की रिस्पेक्ट नहीं करी, कि वो कौन सा इंसान है जो शो पर डिजर्व स्टे करना डिजर्व नहीं करता। एंड आपसी सहमति से सब लोगों ने ना मेरा नाम लिया। मुझे उस एक्टिविटी के पीछे खड़ा करा गया, हाथ में एक बोर्ड दिया गया मेरे हाथ में जिस पे वॉक ऑफ शेम लिखा गया था। घर के तीन लोग, एक इधर, एक इधर और एक इधर खड़े करे गए। करण सर ने मेरे को पीछे खड़ा करा एंड एंड मेरे को बोला कि अब ये वॉक ऑफ शेम करो। मैं जब वहाँ पीछे खड़ा हुआ ना तो ऐसा लग रहा था कि बस मर जाऊं, बट ये एक्टिविटी ना हो मेरे साथ। मैंने जब उस वॉक ऑफ शेम को चलना शुरू करा ना तो बाकी घर वाले शेम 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 चिल्ला रहे थे पीछे से। और मैं आपको बता भी नहीं सकता हूँ कि उस पॉइंट पर मैं क्या फील कर रहा था। ऐसा लग रहा था कि यार क्या ही जी रहा हूँ जिंदगी में। एक एक स्टेप लेना मेरे लिए ना बहुत भारी था, बहुत भारी। जब जब आप चल रहे हो और आपके पीछे से लोग शेम शेम चिल्ला रहे हो ना, तो ऐसा लग रहा था कि पता नहीं कितना बड़ा गुनाह कर दिया इस शो में मैंने कि मेरे को ये जिल्लत और ये बेइज्जती फेस करनी पड़ रही है। मैं जब एक एक कदम करके चलता जा रहा था ना तो सब लोग शेम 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 चिल्ला रहे थे और मैं वो बोर्ड को पकड़ के बस अंदर ही अंदर घुटता चला जा रहा था कि क्या ही कर दिया मैंने, ये क्या ही हो रहा है मेरे साथ। मैं जब उस एक्टिविटी को करके बाहर आया ना तो करण सर ने मुझसे एक चीज़ पूछी कि अनुराग कैसा लगा ये वॉक करके। कोई इंसान, कोई प्लेटफॉर्म, कोई शो ये चीज़ें करवाने के बाद ये कैसे पूछ सकता है किसी से कि आपको कैसा लगा। मुझे याद है मैंने वो आंसर करा था कि Karan sir it it was a shameful walk. मैं जब शो में गया था ना तो मुझे ये था कि मेरे घर वाले कहीं ना कहीं मुझे लेकर के प्राउड होंगे, मेरी ब्रोसेना कहीं ना कहीं मुझे लेकर के प्राउड होगी। बट उस वॉक ऑफ शेम के बाद मेरे सारी मोटिवेशन, मेरे सारे सपने, मेरा सारा सेल्फ रिस्पेक्ट सब चूर हो गया था। और मुझे लग रहा था कि सब कुछ ख़त्म हो गया। वो रात जब मैं सोने गया ना तो मैं, मेरे दिमाग में बस एक ही थॉट चल रहा था कि भगवान मुझे अगले दिन की सुबह ना दिखाए, क्योंकि हिम्मत नहीं थी वापस दुनिया को फेस करने की। अंदर मेरे साथ ये सब कुछ हो रहा था, बट मुझे बाहर आकर के पता लगा है कि बाहर ये सारी चीज़ें कभी दिखाई नहीं गई। मैं इतनी सारी चीज़ों से गुजर कर केवल डिप्रेशन में जा रहा था एंड बाहर एक नैरेटिव ये चलाया जा रहा था कि अनुराग इस शो में कुछ कर ही नहीं रहा है, ना अनुराग दिख रहा है। आप मेरे से कैसे एक्सपेक्ट कर सकते थे? मैं खुद से हार चुका था यार, मेरे को खुद किसी से बात करने की हिम्मत नहीं होती थी। मुझे लगता था कि यार सबके सामने ना मेरी इज्जत खत्म हो चुकी है। मैंने सबसे बात करना बंद कर दिया था, सबकी कॉन्वर्सेशन, मैं बस एक सोफे में बैठ करके ना लेटा रहता था। उस एंगल को शो वालों ने ना इस तरीके से दिखाया कि मैं सोता रहता हूँ, मैं किसी से बात नहीं करता हूँ, मैं बहुत शांत शांत सा रहता हूँ, बट उन्होंने कभी वो वॉक ऑफ शेम दिखाया ही नहीं।